बुरा समय आपके जीवन की उन सत्यों से सामना करवाता है जिनकी आपने अच्के समय में कभी कलपना भी नहीं की होती है रादे रादे दोस्तों स्वागते आपका आधनिक मनी मंतर में जानते हैं क्या कहती हैं आपकी राशिया कैसा रहेगा आपका दिन शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से आज का पंचांग 8 अक्टूबर 2022 दिन शनिवार आश्विन मास की शुकल पक्ष की चतोर दशीति थी पूर भाद्रुपद नामक नक्षत राज होगी आज का राहुकाल सुबह 9 बचकर 13 मिनट से सुबह 10 बचकर 41 मिनट तक रहेगी आज का पिजीत मोरत 11 बचकर 45 मिनट से तो पहर 12 बचकर 32 मिनट तक रहेगी दिशा शूल पूर्विदिशा यदि आप किसी कारण वर्ष इस दिशा में अत्रा कर रहे हैं तो चलिए मित्रो आज का राशी फल जान लेते हैं मेश राशी यह समय अपने लक्ष के लिए गंबीरिता से कोशिश करने का है आपको बहुत जल्दी इसका फल भी मिलेगा आप सभी कुछ बातों के बारे में सोच रहे थे उनको कारियानवित करने का समय आ गया है आपको अपने सारा ध्यान अब इसी पर लगाना होगा हाला कि आप इसके कारण बहुत व्यस्त रहेंगे लेकिन आपको इसका अच्छा फल भी जल्दी मिलेगा और आपकी सवलता की इच्छा बढ़ेगी स्वास्वर कल्यार आज कूप शारीरिक मेहनत वाले काम करें आपको बहुत जल्दी ऐसा कोई काम करने के लिए बुलाया चाएगा जिसमें इतने शारीरिक स्टामिना की जोट पड़ेगी कि आपने कभी सोचा भी ना होगा कि आप में इतना स्टामिना हो सकता है अज थोड़ा कम खाए नई तो पेट की समस्याओं के साथ-साथ और भी दिक्कते हो सकते हैं आपको तनाओ को दूर भगाने के लिए सास से जुड़े वयाम करने चाहिए प्यार और सम्मंद हो सकता है कि आपके पार्टनर का दिमाग कुछ बदलाओं के बारे में सोच रहा हो अगर आपका पार्टनर कुछ नया आजवाना चाहता है तो उस पर हसे नहीं करियर और धन आपने अपने व्यक्तिकत काम में व्यस्त होने की कारण अपने पेशेवर कारियों को कुछ समय के लिए अधर में लटका दिया था लेकिन लोगों को कारिस्थल पर आपकी बुरी तरह से आवश्यक्ता है हाला कि अगर आप एमेल पर संदेश या फोन पर जवाब ना दे पाएं तो इसमें कोई बुराई नहीं है वे बढ़ेंगे लेकिन आपको बहुत जल्द ही कुछ आप इत्याश्य धन प्राप्त होने के आसार है जिससे आप अपनी वित्ती इस्तिति को काफी नियांद्रित कर लेंगे शुबंक तीन शुब रंगे केसरी और पीला उपाएं काले गोडे की नाल से बना चलना पहने से स्वास्त बहतर होगा मित्रों इस वीडियो में दीके जानकार यदि आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजे ज्यादे ज्यादे शेयर कीजे और कमेंट में अपनी प्राप्लम हमें बताएं ताकि हम आपके लिए उसका उपाएं बता पाएं आप सभी का धन्दवाद जैश्री राम